हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बहुत सालों तक और बहुत हद तक आज भी China के बारे में कहा जाता है कि ये दुनिया का फैक्ट्री है और शायद ही कोई ऐसा देश होगा दुनिया में जो China का मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को गुड्स का इस्तेमाल ना करता होगा। कुछ एक्सेप्शंस हो सकते हैं। बीते कुछ सालों में ये देखा जा रहा है कि बहुत सारे जो कंपनीज है वो China से बाहर जा रहे हैं, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इसका बेनिफिट भारत नहीं उठा पा रहा है। आज हम इस वीडियो में कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से हम समझेंगे कि कंपनीज को China इतना पसंद क्यों था और आज जब कंपनीज बाहर जा रहे हैं China से तो उसके पीछे का वजह क्या है, और हम इन सब चीजों के ऊपर बात करेंगे कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से, और साथ में हम ये भी समझ लेंगे इस वीडियो को समझते समझते कि हम कहाँ खड़े हैं इस रेस में। या तो अगर आपके पास पर्याप्त समय है तो आप इस वीडियो को सुने और देखें, और अगर आपके पास पर्याप्त समय नहीं है तो इससे रिलेटेड आर्टिकल्स वगैरह को जरूर पढ़ें ताकि हमें समझ में आए कि भारत कहाँ खड़ा है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। तो दुनिया में कहीं पे भी अगर कोई इंडस्ट्री या फैक्ट्री अगर फ्लरिश करता है तो उसके पीछे का कुछ वजह होता है। China में अगर बहुत सारे कंपनीज आए हैं, इन्वेस्टमेंट किए हैं, अगर अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को यहाँ पे डेवलप किया गया है तो उसके पीछे का भी वजह रहा है। एक तो China का जो ज्योग्राफिकल साइज है ये भी काफी बड़ा है, जनसंख्या भी यहाँ पे काफी है, तो कहीं पे भी देखा जाता है कि अगर लोग ज्यादा हो और काम कम हो तो आपको लेबर काफी सस्ते कीमत पे मिल जाते हैं। तो किसी भी कंपनी को और क्या चाहिए कि उसके बेनिफिट ज्यादा हो लेकिन उसे इन्वेस्टमेंट कम करना पड़े। तो एक चीज तो यहाँ पे काफी अच्छा मिला कि उनको यहाँ पे चीप लेबर मिल गया। उसके बाद China के साथ तकरीबन हम कह सकते हैं कि पूरे दुनिया भर में जो इकोनॉमिक सिस्टम था वो एग्रीकल्चर पे बेस्ड था। उसके बाद 1750 के आसपास से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होता है, तो एक पैटर्न चेंज देखा जाता है इकोनॉमिक सिस्टम में, इकोनॉमिक स्ट्रक्चर में। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन लोगों को काफी अच्छा लगता है, तो इसके कारण क्या होता है कि लोग काफी देर तक फैक्ट्रीज में काम करते हैं। तो अगर आप कंपनी के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखेंगे तो उनको सस्ते लेबर मिल जा रहे हैं, ऊपर से उनको वैसे लेबर मिल रहे हैं जो खूब देर तक काम कर रहा है। तो इसका आउटपुट जो होता है वो ये होगा कि कंपनी को काफी बेनिफिट मिलेगा, इससे उनका जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाएगा। उसके बाद China में कोई खास नियम कानून को फॉलो नहीं किया जाता है। यूरोपियन कंट्रीज में प्रॉपर छुट्टी या प्रॉपर एक एज के अगर आप नहीं है तो आप फैक्ट्रीज में या कंपनीज में काम आप नहीं कर सकते हैं, और अगर आप कंपनीज में काम कर रहे हैं तो वहां पे बहुत सारे सेफ्टी सिक्योरिटी को ध्यान में रखा जाता है। ठीक इसके विपरीत में China में इन सब चीजों के ऊपर फोकस नहीं किया गया था। इसके अलावा भी China बीते कुछ सालों में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर काफी फोकस किया है। भारत में ऐसा परसेप्शन है कि चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक्स भारत में नहीं आते हैं। आप भारत में किसी भी राज्य के किसी भी जगह पे आप रहते हो, अगर आप वहां का लोकल इलेक्ट्रॉनिक मंडी चले जाएं तो आपको मालूम पड़ेगा कि वहां पे अभी भी चाइनीज इलेक्ट्रॉनिक्स आपको खूब मिलते हैं। ये हो सकता है कि उसमें लोगो किसी और देश का दिखाया जा रहा होगा। पॉसिबिलिटी ये है कि China एक्सपोर्ट करता होगा किसी सेकेंड कंट्री को, फिर वहाँ से पहुँचता होगा भारत। लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी जो उस इलेक्ट्रॉनिक सामान का जो लिंक है वो China से ना होगा, इसका पॉसिबिलिटी काफ़ी कम हो जाता है। उसके अलावा हम कह सकते हैं कि दुनिया को लगभग 50% या इससे अधिक जो इलेक्ट्रॉनिक सामान का जो एक्सपोर्ट है वो China ही करता है। उसके अलावा भी जो चिप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में China का काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि China की economy काफ़ी बड़ी है और यहाँ का वर्क फोर्स भी काफ़ी कॉम्पिटेटिव है। ऊपर से सरकार ने भी काफ़ी फोकस किया है स्किल डेवलपमेंट के ऊपर। उसके बाद रिसेंट एक रिपोर्ट पब्लिश किया गया था यूएस गवर्नमेंट के द्वारा, जहाँ पे ये साफ और स्पष्ट शब्दों में कहा गया था कि मोर देन 50% जो यूएस में पब्लिक पर्पस ड्रोन्स होते हैं वो डायरेक्टली उसमें जो इक्विपमेंट्स लगते हैं वो डायरेक्टली सप्लाइड बाय China है। तो ये सब कुछ एग्जाम्पल्स पर्याप्त है ये समझने के लिए, ये बताने के लिए कि China को आप इतने आसानी से इग्नोर नहीं कर सकते हैं। और अगर आप अपने आप को एक बिजनेस माइंडसेट से देखें तो आप उसी जगह पे जाके इन्वेस्टमेंट करना चाहेंगे जहां के जो लेबर हैं वो चीप हैं, प्लस स्किल्ड हैं, सरकार रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काफी फोकस कर रहा है। और ठीक इससे विपरीत अगर आप भारत में देखेंगे तो अभी भी हम इन सब चीजों में काफी पीछे खड़े हैं। चाहे वो टेस्ला हो गया या ऐसा कोई और भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ऑटोमोबाइल कंपनी, उनको क्या चाहिए? उनको ये चाहिए कि वो जिस देश में अपना मैन्युफैक्चरिंग सेटअप को करें वहां पे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स काफी आसानी से उनको मिल जाए। China काफी बढ़ चढ़कर अपने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट पे फोकस किया है। तो इन अ वे अगर हम ये कह लें कि ऑटोमोबाइल्स कंपनी को एक ही देश में सारे चीज उनको मिल जाते हैं जो उनको चाहिए, तो कोई कंपनी China में इन्वेस्ट क्यों नहीं करेगा। उसके बाद ये हम साल 2022 का आर्टिकल देख सकते हैं सीएनबीसी का, जहां पे ये बताया जा रहा है कि जब रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू हो जाता है तो जो हाई एंड ऑटोमोबाइल्स कंपनीज थी, जैसे कि आपके BMW हो गए या ऑडी हो गए या इसी रेंज में आने वाले जो लग्जरी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, उनका बहुत बड़ा जो यूनिट था वो यूक्रेन में हुआ करता था। हाई एंड कार्स में वायरिंग का काम करना या उसके इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को लगाना या सही तरीके से लगाने के लिए जो लेबर फोर्स होता है वो काफी स्किल्ड होता है। तो ऑल ऑफ सडन किसी के लिए भी ये मुमकिन नहीं था कि उतना स्किल्ड लेबर को वो कहीं से लेके आ जाए। तो अगर यूक्रेन में इतने स्किल्ड लेबर्स थे तो उसके पीछे का भी वजह था कि सरकार ने प्रॉपर इन्वेस्टमेंट किया था स्किल डेवलपमेंट के पीछे। एक बात जो हमें समझ में आना चाहिए वो ये आना चाहिए कि क्या भारत में इस टाइप का कहीं पे भी स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम हो रहे हैं, चल रहे हैं? अगर हो रहे हैं तो क्या उसका ग्राउंड रियलिटी है, और अगर नहीं है तो आप सोचिए कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट कहाँ से होगा। ये 5 मार्च का द इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है जहां पे ये बताया जा रहा है कि जो जर्मन कंपनीज है वो China को छोड़ के वो Japan जा रहे हैं। तो अगर कोई भी कंपनी कहीं से छोड़ के जाते हैं तो उसके पीछे का भी वजह होता है, और वो कहीं नए लोकेशन में जाते हैं तो उसके पीछे का भी वजह होता है। इस पूरे आर्टिकल में आपको कहीं से भी ये नहीं पढ़ने को मिलेगा कि जो जर्मन फर्म्स है वो भारत को एज एन ऑप्शन देख रहे हैं, जो कि हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा कंसर्न होना चाहिए। सो KPMG और German chamber of Commerce के द्वारा एक सर्वे रिलीज किया गया था 27 मार्च को, जिस सर्वे में हमें ये मालूम पड़ता है कि 38 परसेंट जो जर्मन कंपनीज हैं वो China से रिलोकेट कर रहे हैं Japan, और कुछ 23 परसेंट जो है वो सोच रहे हैं कि उनको भी या वो भी अपना यूनिट को ट्रांसफर करें China से Japan. उसके पीछे का वजह यह है कि कोई भी इन्वेस्टर होता है वो ये देखता है कि उस देश में कितना political stability है, वहां के जो लोग हैं वो कितने स्किल्ड हैं और सोसाइटी कितना ज्यादा वहां पे शांत है। बीते कुछ सालों में शायद ही हमने सुना था कि Japan में कोई एक ऐसा political इनस्टेबिलिटी देखा जा रहा है या वहां पे कोई ऐसा मास प्रोटेस्ट हो रहा है जिससे कि जो इन्वेस्टर्स हैं उनको कोई खतरा महसूस हो। उसके बाद एक चीज जो हमें जानना चाहिए वो ये है कि China में ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को जो सेटअप करने का जो एक बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है वो जर्मन ऑटोमोबाइल्स कंपनी को ही जाता है। उसके पीछे का अगेन वजह बहुत ही साफ और स्पष्ट है। एक तो चीप लेबर, दूसरी बात China बढ़ चढ़कर ऑटोमोबाइल्स कंपनी को अपने देश में इनवाइट किया था इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो कितनी बारी क्या होता है कि अगर आप शुरुआती दिनों में कोई एक ऐसा काम करना शुरू करते हैं जब उस काम में कंपटीशन ना हो तो आपको कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट उस चीज का मिलता है। उसके बाद बीते कुछ सालों में ये देखा गया है कि China और यूएस के जो रिलेशन है वो बेहद खराब हुए हैं। एज ए रिजल्ट ये हुआ कि China बहुत सारे चीजों का जो एक्सपोर्ट है उसको यूएस में बंद कर दिया है, ऐसा ही कुछ देखा गया है यूएस के द्वारा भी। और उसके बाद बहुत सारे चीजों का जो टैरिफ था उसको बढ़ा दिया गया। I am sure कि आप लोगों को भी याद होगा कि रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ China ने ये कहा था कि वो अपने लोगों से ये उम्मीद करते हैं कि वो एप्पल फोन का इस्तेमाल ना करें या एप्पल प्रोडक्ट का इस्तेमाल ना करें। उसके पीछे का वजह दिया गया था कि उनको शक है कि कहीं यूएस उस एप्पल प्रोडक्ट की मदद से कहीं जासूसी तो ना कर रहा हो। ऐसा ही कुछ समय दर समय China भी कहता हुआ आया है यूएस के बारे में। लेकिन अभी भी China और यूएस के बीच में बिजनेस को लेकर काफी इंटरडिपेंडेंसी है, लेकिन फिर भी जो रिलेशन है वो खराब हुए हैं। तो इसके वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं वो काफी सस्पिशियस हो गए हैं अपने फ्यूचर को देख के। कल तक जो एक सबसे बड़ा बेनिफिट China को मिलता था वो था लो लेबर कॉस्ट, लेकिन अब यूं देखा गया है कि क्योंकि China में भी जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो बहुत हद तक रुका है और लगभग हम कह सकते हैं कि कुछ रफली 30% जो China का जीडीपी है वो डायरेक्टली आता है आपके हाउसिंग इंडस्ट्री से, और जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है China में उसे भी अपने रॉ मटेरियल्स किसी और देश से इंपोर्ट करने पड़ते हैं। एज अ रिजल्ट अगर किसी भी देश में या किसी भी एक लोकेशन में प्राइस बढ़ता है तो उसका जो इम्पैक्ट है वो ओवरऑल प्रोडक्ट पे पड़ता ही पड़ता है। तो अगर किसी भी देश में 30 से लेकर 35% अगर हाउसिंग इंडस्ट्री लेता है और अगर उसी देश के लोग अगर उस घर को नहीं खरीद पाते हैं तो एक काफी बड़ा गैप क्रिएट हो जाता है। तो in a way government of China को भी जो कॉस्ट है लेबर का वो भी बढ़ाना पड़ेगा। तो इसका जो इम्पैक्ट है वो ये है कि जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है उनको भी जो सैलरी है वो बढ़ाना पड़ेगा। एज अ रिजल्ट आपको लेबर महंगे मिलेंगे। वहीं अगर हम दूसरी तरफ देखें तो Japan में भी काफी स्किल्ड लेबर है, Japan भी काफी बढ़ चढ़कर रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे इन्वेस्टमेंट करता है और as compare to China Japan में जो पॉलिसीज हैं वो स्ट्रिक्ट हैं, लेकिन इनका जो पॉलिसी है वो काफ़ी ट्रांसपेरेंट है। कहने का मतलब है कि अगर कोई भी कंपनी के प्रोडक्ट को अगर कोई China में कॉपी करके बनाता है या रिवर्स इंजीनियरिंग करता है तो China में उसके ऊपर आप कोई खास क्लेम नहीं कर सकते। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर Japan में किसी कंपनी का किसी प्रोडक्ट को अगर कोई कॉपी करता है तो इसके बारे में या इसके ऊपर एक्शन हो जाते हैं। तो कोई भी कंपनी ये नहीं चाहेगा कि वो प्रोडक्ट को बनाए लेकिन उसका हूबहू कोई दूसरा कंपनी कॉपी करके उसे बेचे, तो कहीं ना कहीं जो मोटिवेशन होता है वो चला जाता है। और उसके बाद जो Japan का वर्क कल्चर है, वर्क एथिक्स है, ये भी काफ़ी अच्छा है, ये भी काफ़ी अट्रैक्टिव है किसी भी इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर हम इस आर्टिकल को इग्नोर भी करें और हम सोचें कि क्या फ़र्क पड़ता है कि जो कंपनीज है वो China से Japan जाए या Japan से China जाए, लेकिन एक चीज़ को हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भारत में हैं, या तो वो है ही नहीं या तो वो सिर्फ कागजों में है। और इसका जो जिम्मेदारी है वो कहीं ना कहीं आप पे और हम पे भी बनता है। कोई एक हमारे बीच में आता है और वो कोई 50-60 साल या 100 साल पुरानी बातों को रख देता है हमारे सामने और हम दिन रात उन्हीं सब बातों के ऊपर डिस्कशन करते रहते। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.